Hi friends, welcome back to my channel Mao life. कैसे हैं आप सब? होपफुली अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो गाइज आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी मेरा night time skin care routine. Actually ये weekly night time skin care routine है। मैं डेली ये रूटीन नहीं फॉलो करती, वीक टू वीक फॉलो करती हूँ। सो uh, मैं आप, आज आपके साथ शेयर करूँगी कि मैं weekly night time skin care routine में क्या चीज़ें यूज़ करती हूँ एंड ऑल थिंग्स। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। एंड उसके पहले अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहे तो इसे लाइक करें, शेयर करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, हिट the bell button तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। एंड सो चलिए गाइस हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं अपने बालों को सिक्योर कर लूँगी ताकि मुझे डिस्टर्ब ना करे जब भी अपना स्किन केयर करूँ। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पे अपना मेकअप रिमूव करूँगी। uh, मैं डेली बेसिस पर तो मेकअप नहीं करती, बट अगर मुझे कहीं बाहर जाना है या फिर अगर कोई वीडियो शूट करनी है तो उसके लिए मेकअप करना पड़ता है। तो यहाँ पर मैंने मेकअप करा हुआ आज, तो सबसे पहले हम इसे रिमूव करेंगे। तो मैं मेकअप रिमूव करने के लिए यूज़ करती हूँ ये हिमालय का moisturising aloe vera facial wipe से, क्योंकि मैंने बहुत हैवी मेकअप नहीं करा हुआ है, लाइक मस्कारा वगैरह यूज़ नहीं करा हुआ है एंड कोई वाटरप्रूफ मेकअप नहीं है, तो मैं इसी से अपना मेकअप रिमूव कर लूँगी। तो चलिए सबसे पहले हम हमारा मेकअप रिमूव कर लेते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से मैं अपना मेकअप रिमूव कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने सिर्फ सीसी क्रीम यूज़ करी थी, लैक्मे की सीसी क्रीम, एंड लाइनर भी मैंने ब्लू हेवन का यूज़ करा है। तो ये वाटरप्रूफ लाइनर नहीं है एंड मैंने मस्कारा वगैरह नहीं यूज़ करा है, काजल वगैरह कुछ भी यूज़ नहीं करा है। एंड now यहाँ पर मैं अपनी लिपस्टिक को भी रिमूव कर देती हूँ। सी गाइस, मैंने मेरा पूरा मेकअप रिमूव कर लिया है ये वाइप से। नाउ अब हम यूज़ करेंगे फेस वॉश। तो फेस वॉश के लिए मैं यूज़ करूँगी जॉय का skin fruits oil removal. It says cleans pores and remove excess oil. ये पोर्स को डीपली क्लीन करता है और जो एक्सेस ऑयल होता है इसको रिमूव करता है। तो चलिए अपना फेस वॉश करते हैं। अपना फेस बाथरूम में वॉश करके आती हूँ, फिर आपसे मिलती हूँ। मैंने मेरा फेस वॉश कर लिया है। नाउ आप यूज़ करेंगे स्क्रबर। मैं week to week scrubber use करती हूँ, डेली स्क्रबर यूज़ नहीं करती। तो यहाँ पे यहाँ पर मैं बायोटिक का bio papaya revitalising tan removal scrubber use करूँगी।
हमें अपनी नोज़ पे, अपने चिक्स पे, फोरहेड पे अच्छे से स्क्रबर को लगाना है। देन अच्छे से स्क्रब करना है। ज़्यादा बहुत ज़्यादा घिस घिस कर भी नहीं करना है एंड बहुत स्लो स्लो भी नहीं करना है। एंड इसमें कुछ छोटे छोटे पार्टिकल्स है जो हमारे फेस की जो डर्ट है उसको क्लीन करेंगे। जैसे कि इसमें पपाया भी है तो वो हमारे जो हमारे जो स्किन में जो टैनिंग है उसको रिमूव करेगा एंड हमारे स्किन को ब्राइट करेगा। सो, इस तरह से अच्छे से नोज़ के अराउंड, चिन पर, फोरहेड पर अच्छे से स्क्रबिंग करनी है। तो मैंने यहाँ पर स्क्रबिंग कर ली है। नाउ मैं अपने फेस को वॉश करके आती हूँ। मैंने अपने फेस को वॉश कर लिया है। नाउ मैं टोनर यूज़ करूँगी। गुड वाइब्स का रोज़ हिप टोनर है ये। ये हमारे पोर्स को मिनिमाइज करता है, हमारी स्किन को हाइड्रेट करता है। सो इसे अच्छे से अपने स्किन पर स्प्रे कर लूँगी। देन इसे स्किन में एब्जॉर्ब होने दूंगी। जब ये हमारी स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा देन उसके बाद हम यूज़ करेंगे यहाँ पर ये aloe vera plus neem acne control hydrating gel. ये वाला जेल मैंने पहले भी स्किन केयर जब शेयर किया था तो उसमें बताया था मैंने, काफ़ी अच्छा जेल है ये एंड एक्ने कंट्रोल है एंड ऑयल कंट्रोल भी है। तो अगर आपके फेस पे एक्ने है एंड ऑल थिंग्स तो आप इसे यूज़ करें। नाइट में से अच्छे से अपने स्किन पर लगा ले, देन उसके बाद सुबह सुबह से वॉश कर ले। सोते हैं देन सुबह जब उठते हैं तो हमारी स्किन में थोड़ा सा ऑयली ऑयलीनेस सा लगता है, ऑयल ऑयल सी ऑयल सिक्रीशन होता है, तो वो नहीं होगा एंड काफ़ी अच्छा है, ये आपके एक्ने को भी कंट्रोल करेगा। सो, तो चलिए हमारी स्किन अब ड्राई हो गई है, तो अब यहाँ पर मैं यूज़ करूँगी ये अच्छे से पूरी स्किन पे लगा लूँगी। देन इसे अच्छे से मसाज करना है हल्के हल्के हाथों से, तो ये हमारी स्किन में पेनिट्रेट होगा कुछ इस तरीके से। नेक पे भी लगा लूँगी मैं इसे। मैं यूज़ करूँगी आई क्रीम, ये बायोटिक का बायो आलमंड आई क्रीम है ये। It says soothing and nourishing eye cream. अगर आपकी स्किन में डार्क सर्कल्स है या ड्राइनेस रहती है तो आप इस क्रीम को ज़रूर ट्राई करें। मैं काफ़ी टाइम से इस क्रीम को ट्राई कर रही हूँ, uh, काफ़ी अच्छी क्रीम है यहाँ। तो इसे इस तरह से रिंग फिंगर में लेकर लगाना है हमें, हल्के हल्के हाथों से, प्रेशर नहीं करना है बिकॉज जो हमारे आई के अराउंड जो एरिया रहता है वो काफ़ी सॉफ्ट रहता है। तो इसे हल्के हल्के हाथों से इस तरह से मसाज कर देना है। एंड रिंग फिंगर का ही यूज़ करें बिकॉज रिंग फिंगर जो रहती है उसमें प्रेशर कम रहता है। तो इस तरह से मसाज करना है।
एंड लास्ट में यूज़ करूँगी लिप बाम। तो लिप बाम के लिए वेजलिन का लिप केयर यूज़ करूँगी मैं। ये मेरा ऑल टाइम फेवरेट है। स्किन के साथ साथ स्किन के साथ साथ हमारे लिप्स को भी केयर की ज़रूरत रहती है, नहीं तो ये जो ड्राई ड्राई से हो जाते हैं। सो लिप्स को भी मॉइस्चराइज करें। मेरा स्किन केयर कंप्लीट हो गया है। तो ये था मेरा वीकली स्किन केयर रूटीन। इसमें मैंने फेस पैक ऐड नहीं करा है बिकॉज़ मैं week to week face pack use नहीं करती। अगर मुझे लगता है कि मेरी स्किन थोड़ी सी डल सी हो गई है या ऐसा कुछ, तो मैं फेस पैक यूज़ करती हूँ लाइक फिफ्टीन डेज़ में एक बार। सो गाइज़ बस ये था मेरा आज का video. That's it for today's video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें and hit the bell button, तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा जब भी मैं कोई न्यू वीडियोस डालूंगी। Thanks for watching guys, bye.